अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. मेरा नाम रुखसार है और आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ चिकन तंदूरी बनाने की रेसिपी। आज हम चिकन तंदूरी जो है सैलेड के साथ में बनाने वाले हैं। रेस्टोरेंट में हम जो सैलेड खाते हैं उसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। हमारी तंदूरी की खासियत ये होने वाली है कि वो ना ही रेस्टोरेंट में जब हम खाते हैं तो कई बार होता है कि हमारी चिकन जो तंदूरी होती है बहुत बार कच्ची आ जाती है, कभी मसाला कम होता है, कभी मसाला होता ही नहीं है, कुछ ना कुछ उसमें प्रॉब्लम बहुत बार हमको देखने को मिलती है। तो आप मेरे बताए हुए टिप्स और ट्रिक्स के बनाएंगे तो इंशाल्लाह ये बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनकर तैयार होगी। सबसे अच्छा तो इसका फ़ायदा ये है कि बहुत कम पैसों में बनकर तैयार होती है। बहुत सारे पैसे हम जो रेस्टोरेंट में डाल देते हैं, लेकिन ये कुछ ही 300-400 में एक किलो तो आराम से बन ही जाती है ये हमारी तंदूरी अगर हम घर में बना रहे हैं तो। और साथ ही साथ में जो है हमें किसी चीज़ की शिकायत नहीं होती, मसाला हम अच्छे से अच्छा उसमें अगर मैरिनेट कर देते हैं या जो बताए हुए जो टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपको बता रही हूँ आप उसका इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपकी तंदूरी बहुत ही इंशाल्लाह बेहतरीन टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो आइए वक्त को ज़ाया ना करते हुए हम देखते हैं कि हमें तंदूरी और सैलेड किस तरीके से बनाना है। आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें प्लीज़, और रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपीज़ जो है वो कैसी लगती है। आपके कमेंट पढ़ना मुझे अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है और मेरा दिल करता है कि इसी तरीके से मैं आसान, टेस्टी और नई नई रेसिपीज़ जो है आपके साथ में शेयर करूँ।
चिकन तंदूरी बना, बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चिकन लिए है एक किलो और इस तरीके से जो है गहरे गहरे कट्स उसमें लगा लिए। याद रहे कि इसमें गहरे गहरे और ज़्यादा कट्स होना बहुत ज़रूरी है, तभी मसाले हमारे अंदर तक जाएंगे। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम जो है दही ली, जिसे मैंने छन्नी में रख दिया था। ये देखिए इतना सारा उसका पानी निकला है। पानी अच्छे से निथार कर डालना है, नहीं तो जो मसाले हैं ना वो लगेंगे नहीं, पानी में जो है मेल्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर मसाले लिए मैंने कुछ आठ से दस काली मिरी ली है, हाफ़ टी स्पून शाह ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा और एक टेबल स्पून मैंने अक्खा धनिया लिया है। आठ से दस जो है लाल वाली मिर्च ली है। मिर्च का इस्तेमाल आप अपने टेस्ट के हिसाब से कीजिए। इसे हम हल्का सा रोस्ट करके जो है इसका पाउडर बना लेंगे। मैरिनेशन की तैयारी करते हैं। एक बोल लेंगे और बोल में जो हमने दही स्ट्रेन करके रखी हुई है, आप देख सकते हैं स्ट्रेन करने के बाद कितनी गाढ़ी हो गई है ये। इसी तरीके से हमको एकदम गाढ़ा दही का इस्तेमाल करना है, बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए दही में। ठीक है, अब हम इसमें डाल देंगे डेढ़ टेबल स्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। साथ ही हम इसमें ऐड करने वाले हैं कुछ पाउडर्ड मसाले, जिसमें कि है नमक वन टीस्पून या अपने टेस्ट के हिसाब से, हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ गरम मसाला ले रही हूँ, क्वार्टर टी स्पून हल्दी, वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च लेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च से जो है ना तीखापन नहीं आएगा, सिर्फ कलर आएगा इसमें। और जो हमने मसाले बनाए थे वो हम डाल देंगे पाउडर करके, और दो लेमन का जूस डालेंगे इसके अंदर।
और कसूरी मेथी मेथी डालेंगे हम हाथों से क्रश करके हाफ़ टेबल स्पून डालेंगे। इससे जायका जो है बहुत ही बेहतरीन हो जाता है। तमाम मसालों को हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे। मसालों का यहाँ अच्छे से मिक्स होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको बहुत डार्क कलर चाहिए रेस्टोरेंट वाला तो आप यहाँ पर एक पिंच जो है tandoori कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसे मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करते वक्त थोड़ा टाइम लगाइए, बट मैरिनेशन हो, अच्छा होना बहुत ज़रूरी है ताकि मसाले जो अंदर अंदर तक के पूरे चिकन में चले जाए। अगर हमने ऊपर ऊपर से ही लगा दिया और चिकन में अगर उसके जो कट्स है उसमें मसाले नहीं भरेंगे ना तो tandoori जो है हमारी वो अंदर तक के मसाले नहीं जाएँगी और कच्ची भी रह सकती है। तो कट्स के अंदर जो मसाले आराम से एक एक कट्स में डालिए आगे पीछे से, ताकि जो है हमारे ये tandoori के मसाले अंदर जाए और खाने में जो हमारे अच्छे जायका आ जाए। तो यही टिप्स इसकी होती है कि आप मसाले जो है बहुत अच्छे से भरें। उसके बाद में क्या करेंगे, इसे हम मैरिनेट करने के लिए रखेंगे ओवरनाइट। अगर इसे ओवरनाइट मैरिनेट किया ना तो ये बहुत ही अच्छे से अंदर तक के इसके मसाले जाते हैं और ये पक्के तैयार होते हैं ये। और अगर आपके पास वक्त नहीं है तो कम से कम दो घंटे के लिए हमें इसे जो है मैरिनेट करना होता है, मैरिनेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं यहाँ इसे ओवरनाइट जो है मैरिनेशन के लिए रखने वाली हूँ और फिर हम इसे बनाने वाले हैं। जब तक कि हम तैयारी करते हैं सैलेड की, बहुत ही आसान बनता है इसका सैलेड। इस तरीके से प्याज को कट कर लेनी है गोल गोल। यहाँ पे दो मैंने प्याज ली थी और सारी जो उसकी रिंग्स है वो उसको अलग कर देना है। ठीक है, पाँच मिनट का काम भी नहीं है और सैलेड बनकर बहुत ही बेहतरीन बन के तैयार होता है। जैसा कि मैं आपको बता रही थी कि बहुत ही सस्ती बनती है घर में और आसान भी होती है और बहुत जायकेदार भी बनती है हमारी tandoori ये। तो साथ में अगर उसको सैलेड बन जाए तो उसका मज़ा और भी ज़्यादा आ जाता है। तो इस तरीके के सारे रिंग को जो है हम अनियन की जो रिंग है उसको सेपरेट करेंगे। ठीक है, और सेपरेट करने के बाद ठंडे पानी में एक से दो मिनट के लिए हम इसे डाल देंगे, बोल में इस तरीके से रखेंगे ताकि जो इसकी जो स्मेल हल्की सी होती है ना वो निकल जाए। तो देखिए मैंने स्ट्रेन कर लिया है, ठंडे पानी में से इसको निकाल लिया है। कुछ थोड़े से मसाले इसमें डालेंगे, हाफ़ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च हम इसमें डालेंगे कलर के लिए, और हाफ़ टी स्पून हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। ठीक है, और नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से, थोड़ा सा डाल रही हूँ मैं यहाँ पर नमक टेस्ट के हिसाब से हम इसमें डालेंगे। और वन टेबल स्पून हम यहाँ विनेगर डालेंगे। अगर विनेगर नहीं है तो आप इसके अंदर एक लेमन का जूस भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारा बहुत ही बेहतरीन और टेस्टी सा सैलेड बनकर तैयार हो गया। गार्निशिंग के लिए ऊपर से हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। तो बन गया ना पाँच मिनट के अंदर अंदर हमारा सैलेड टेस्टी और मज़ेदार सा। चलिए अब चलते हैं tandoori को बनाने की तैयारी। एक अच्छा सा पैन लेंगे हैवी बॉटम, उसको गर्म करेंगे। एक टेबल स्पून हम इसमें बटर डालेंगे, साथ ही एक टेबल स्पून ऑयल डालो। अगर नहीं डालेंगे तो देखिए इस तरीके से इमीडिएट लगने लगता है ये। ठीक है, तो अब जैसे ही ये बटर हमारा गर्म हुआ है हम इसमें डाल देंगे tandoori. हाई फ्लेम पे ये सारा प्रोसेस करना है।
TANDOORI के पीसेस हम इसमें सेट करेंगे। तो हाई फ्लेम पर जो है हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए इसको ऐसे ही कुक करना है ताकि TANDOORI का जो मार्क जो है वो आ जाए। उसके बाद में हम इसे आगे का इसका प्रोसेस करेंगे, ठीक है। तो देखिए एक मिनट में इस तरीके से कुक हुआ है ये। अब हम इसे फ्लिप करेंगे और इसे पलट दे, ये फ्लिप कर देंगे दोनों साइड से और अब इसे कुक करेंगे। फ्लेम को अब जो है लो करना है। तो देखिए हमको क्या करना है, चिकन को अंदर तक ही गलाना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसमें एक कप भर के पानी चारों तरफ से हम इसमें डाल देंगे ताकि ये आराम से जो है कुक हो जाए अंदर तक के ये। तो यहाँ पर मैंने एक कप पानी डाला है। अब हम फ्लेम को लो करेंगे और इसे जो है ढक्कन ढक के 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक करेंगे, बीच में चेक करेंगे। तो यहाँ 15 मिनट मैंने इसे कुक किया है। ये बहुत ही बेहतरीन और टेस्टी आप देखते हैं, देख सकते हैं मसालेदार जो है हमारी TANDOORI बन के तैयार हुई है। फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। अब हम इसे देंगे स्मोक। स्मोक देने से जो इसका जो फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पर कोयला मैंने जला दिया है। कोयला जलाने के बाद में हम इसमें रखेंगे और थोड़ा सा बटर डालकर जो है इसे स्मोक दे देंगे। ढक के रखेंगे हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए ताकि स्मोक जो चिकन में अच्छे से चला जाएगी, ठीक है। 10-15 मिनट के बाद में जब तमाम प्रोसीजर हो जाता है, लास्ट स्टेप्स का होगा भूनने का, तो हम इसे इसमें इस तरीके से जाली में भूनेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं करना है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। जाली के ऊपर जो है हम इसमें ऑयल या बटर लगाएंगे ताकि चिकन जो है हमारी जो जाली के ऊपर चिपके ना। फ्लेम को ऑन करेंगे और जो TANDOORI हमने करके रेडी करके रखी हुई है, लास्ट स्टेप जो इसका है वो इसे भून लेंगे इस तरीके से। दोनों साइड से रखेंगे, दोनों तरफ से दोनों TANDOORI हम रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने 180 की जो है TANDOORI लाई थी, 1 केजी मसाले और तमाम चीज़ों के साथ में 250 में जो है मेरी TANDOORI बनकर तैयार हो गई है। अब इसे जो है हमें अलट पलट करते हुए घुमाते हुए खूब अच्छे से जो है इसे भूनना है। तो आप देख सकते हैं कितनी ही मज़ेदार, शानदार, मसालेदार जो हमारी और बहुत ही जूसी TANDOORI बनकर तैयार हुई है। खाइए, एंजॉय कीजिए, दुआ में याद रखिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको recipe कैसी लगी है। यहाँ पर थोड़ा ऊपर से मैं बटर और अप्लाई कर रही हूँ ताकि वो जूसी दिखे और खाने में भी टेस्टी लगे। ब्रश की मदद से हम थोड़ा-थोड़ा इसमें जो है बटर अप्लाई करेंगे, ठीक है। अब हम इसे गर्मा-गर्म जो है, सर्व करेंगे और खाएंगे सैलेड के साथ।